हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन चलिए आज हम लोग डिस्कस करेंगे नंबर के बचे हुए रूल्स के बारे में। प्रीवियस वीडियो में हम लोग चर्चा किए थे रूल नंबर एट तक। आज हम लोग रूल नंबर नाइन से शुरू करेंगे। Some nouns have two plurals and give different meaning कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जिनके दो दो प्लूरल होता है और दोनों में मीनिंग अलग अलग देता है। जैसे एग्जाम्पल में लिए हम लोग क्या? ब्रदर ब्रदर का दो प्लूरल एक ब्रदर्स एक ब्रिदर्न दोनों के मीनिंग में क्या है? अंतर है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम लोग इस ब्रदर्स का मीनिंग देखिए। सन ऑफ़ सेम पेरेंट्स अर्थात एक ही पेरेंट्स का संतान जो भाई हो, वो क्या कहलाएगा? ब्रदर्स लेकिन ब्रिदर्न वहाँ यूज़ करेंगे जैसे सन ऑफ़ सोसाइटी और कम्युनिटी जैसे समाज का भाई सोसाइटी का भाई तो वहाँ हम लोग क्या यूज़ करेंगे? ब्रिदर्न इसलिए जब भी कभी आपको कोई ब्रदर का प्लूरल पूछे तो आप उनको बोलिएगा किस सेंस में। अगर वो सेम पेरेंट्स की बात कर रहा है तो क्या बनाइएगा? ब्रदर्स और फिर सोसाइटी की बात करेगा तो क्या होगा इसका? ब्रिदर्न सेम उसी प्रकार चलते हैं हम लोग क्लॉथ क्लॉथ का दो प्लूरल होता है, एक हो गया क्लॉथ्स एक हो गया क्लॉथ्स एक में देखिए एस लगता है, एक में लगता ई एस इस क्लॉथ्स का अर्थ हो गया अनस्टिच क्लॉथ अर्थात बिना सिया हुआ कपड़ा। और इस क्लॉथ्स का मीनिंग हो गया स्टिच क्लॉथ अर्थात सिया हुआ कपड़ा। सेम उसी प्रकार डाई का डाई का दो प्लूरल एक हो गया डाइस एक हो गया डाइस। डाइस का यूज़ इन पेंटिंग ये हो गया क्या? फर्मा। फर्मा समझते हैं ना? जो डाई होता है, जैसे कि मूर्ति बनाने वाले के पास मूर्ति का साचा, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? डाइस। यूज इन पेंटिंग और फिर डाई का दूसरा प्लूरल क्या होता है? डाइस, जिसका यूज़ करते हैं हम लोग कहाँ? गेम में, यानी छक्का जैसे। उसी प्रकार इंडेक्स। इंडेक्स का दो प्लूरल हो गया, इंडेक्सेस और इंडिसेस। इंडेक्सेस का यूज़ होता है कहाँ? कंटेंट्स और टेबल इन बुक। जैसे कि बुक में जो कंटेंट्स दिया हुआ रहता है, जहाँ सारे चैप्टर का नाम दिया हुआ रहता है, वहाँ क्या अप में लिखा हुआ रहता है, या तो कंटेंट्स लिखा रहता है या तो इंडेक्स लिखा रहता है। और इंडिसेस का अर्थ हो गया साइन यूज इन अलजबरा, जो हम लोग अलजबरा में यूज करते हैं। ठीक है, चलते हैं। चलिए रूल नंबर टेन का डिस्कस करेंगे हम लोग। Some nouns give different meaning in singular and plural form. कुछ ऐसे नाउन होते हैं जो सिंगुलर में अलग और प्लूरल में अलग मीनिंग देता है। ये कभी नहीं कहना है कि इनका प्लूरल बनता ही नहीं है, प्लूरल बनेगा लेकिन मीनिंग क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। एज फॉर एग्जाम्पल, इस रो में जितना भी है सभी क्या है, सिंगुलर, और इस रो में क्या है, सभी प्लूरल। जैसे एयर, एयर का प्लूरल क्या हो जाएगा, एयर्स। तो ये नहीं कहना है कि एयर एक हवा और एयर्स मीन्स हवाएं। एयर का अर्थ हो गया हवा और एयर्स का अर्थ हो गया दिखावटी। सेम उसी प्रकार फिजिक हो गया सिंगुलर अर्थात दवा, और फिजिक्स प्लूरल क्या हो गया, भौतिकी। गुड अच्छा, गुड्स माल।
रिटर्न मीन्स क्या होता है? वापस। रिटर्न्स मीन्स क्या हो गया? हिसाब। पेन मीन्स दर्द। पेन्स मीन्स क्या हो गया? प्रयास। फोर्स मीन्स बल। फोर्सेस मीन्स सेनाएँ। वाटर मीन्स पानी। वाटर्स मीन्स समुद्र। क्वार्टर मीन्स चौथाई भाग और क्वार्टर्स मीन्स क्या हो गया? छोटा मकान। आयरन मीन्स लोहा। आयरन्स मीन्स जंजीर। सैंड मीन्स बालू। सेंट्स रेगिस्तान। मैनर मीन्स तरीका। मैनर्स मीन्स व्यवहार। वुड मीन्स लकड़ी। वुड्स मीन्स जंगल। एडवाइस मीन्स सलाह। एडवाइसेस मीन्स सूचनाएँ। अल्फ़ाबेट मीन्स वर्णमाला। अल्फ़ाबेट्स मीन्स भाषाएँ। तो हम लोग क्या देखें कि ये सब नाउन ऐसा होता है जो सिंगुलर में भी अलग मीनिंग देता है और प्लूरल में अलग मीनिंग देता है। ये कभी नहीं कहना कि इनका प्लुरलाइज होता ही नहीं। नेक्स्ट अब हम लोग रूल नंबर इलेवन की चर्चा करेंगे। If noun made from man और वोमेन, अगर कोई सिंगुलर नाउन आपका या तो मेन या फिर वोमेन से बना हो, then it change both side to change into plural form. ऐसे नाउन के दोनों साइड को चेंज कीजिएगा तो वो सिंगुलर से प्लूरल में कन्वर्ट होगा। एज फॉर एग्जांपल लिए क्या, मेन इंजीनियर। अब देखिए ये नाउन किससे बना है? मेन से बना है। किससे बना है? मेन से बना है। तो अब यहाँ क्या करना है कि फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना, नाउन को देखना है कि ये मेन या वोमेन से बना है। तो मेन से बना है, तुरंत आपका माइंड हिट कर जाना चाहिए कि इनका दोनों साइड चेंज करना होगा। अर्थात एम ए एन का पोलर क्या हो जाएगा, एम ई एन, और इंजीनियर का क्या हो जाएगा, इंजीनियर्स। तो आप क्या देखिए, मेन या वोमेन से बने हुए नाउन के दोनों साइड पोलर कीजिएगा तो वो पूरी तरह क्या होगा, पोलर में चेंज होगा। उसी प्रकार वोमेन कंडक्टर क्या हो जाएगा, वोमेन कंडक्टर्स। वोमेन इंजीनियर तो क्या हो जाएगा, वोमेन इंजीनियर्स। लेकिन इनके कुछ आपको एक्सेप्शन याद रखना होगा। एक्सेप्शन की संख्या फिक्स होती है। जैसे एक्सेप्शन में man lover, women lover, man hater, women hater. क्या देख रहे हैं, सभी नाउन या तो मेन से बना है या नहीं तो वोमेन से बना है। इस नियम के हिसाब से इसका क्या होना चाहिए, दोनों साइड चेंज होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है, केवल एक साइड ही चेंज कीजिएगा तो ये प्लूरल में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे मेन लवर का क्या हो जाएगा, मेन लवर्स, क्या देख रहे हैं कि एम ए एन तो अपने जगह पे है और लवर्स क्या हो गया, प्लूरल। तो इनको क्या देखें, इनमें केवल एक साइड ही चेंज कर दिए तो ये प्लूरल बन जाता है। सेम उसी प्रकार वोमेन लवर का क्या हो जाएगा, वोमेन लवर्स, मेन हेटर का मेन हेटर्स, वोमेन हेटर का वोमेन हेटर्स। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं।
चलिए रूल नंबर ट्वेल्व का डिस्कस करते हैं हम लोग। Some singular noun change into plural form out any rule. Rule क्या होता है? उदंड, अर्थात बेकायदा। कुछ ऐसे सिंगुलर नाउन होता है जिनका प्लूरल आपको याद ही रखना होगा, क्योंकि इनके लिए कोई नियम नहीं होता है, इनका बेकायदे तरीके से बनता है। जैसे फुट का क्या हो जाएगा? फीट, टूथ का टीथ, माउस का माइस, लाउस का लाइस, ऑक्स का ऑक्सेन, चाइल्ड का चिल्ड्रेन, रेडियस का रेडी, गूज का गीज, एम ए एन का एम ई एन, ओमेन का ओमेन, मिस्टर का मिसेस, मिस्ट्रेस का मेडम्स, मैडम का मैडम्स। अब नेक्स्ट चलते हैं हम लोग रूल नंबर थर्टीन की तरफ। Rule number thirteen, if O is present at the ends of singular noun, यदि किसी सिंगुलर नाउन के अंत में क्या हो, ओ हो, and it's before any consonant, और उससे पहले क्या हो, कोई ना कोई कॉन्सोनेंट हो, then adding E S, क्या जोड़ेंगे, adding E S ends of singular noun change into plural form. ध्यान से फिर एक बार रिपीट करते हैं, अगर किसी सिंगुलर नाउन के अंत में ओ हो और उस ओ से पहले कोई ना कोई कॉन्सोनेंट हो, तो आप उस नाउन के अंत में ई एस जोड़ दीजिएगा, तो वो सिंगुलर नाउन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, प्लूरल फॉर्म में। आइए हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल में फर्स्ट नाउन लिए हम लोग क्या, मैंगो। अब देखिए लास्ट में क्या है, ओ है, और ओ से पहले क्या है, कॉन्सोनेंट है। सेम उसी प्रकार टोमाटो लास्ट में क्या है, ओ, ओ से पहले क्या है, कॉन्सोनेंट। सेम उसी प्रकार लास्ट में क्या है, ओ है, ओ से पहले क्या है, कॉन्सोनेंट। लास्ट में क्या है, ओ है, ओ से पहले क्या है, कॉन्सोनेंट। तो हम लोग जानते हैं क्या कि अगर लास्ट में ओ हो किसी सिंगुलर नाउन के अंत में और उससे पहले कोई ना कोई कॉन्सोनेंट हो, तो हम लोग क्या करते हैं, इस नाउन के अंत में ई एस जोड़ देते हैं, तो क्या बन जाता है, ये सिंगुलर से प्लूरल में कन्वर्ट हो जाता है। सेम उसी प्रकार मैंगो से क्या हो गया, मैंगोस, टोमाटो से क्या हो गया, टोमाटोज, लूडो का क्या हो जाएगा, लूडोज, हीरो का क्या हो जाएगा, हीरोज। इस रूल में सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, इनके एक्सेप्शन को। अगर एक्सेप्शन आप याद नहीं रखते हैं तो फिर क्या होता है, आपको इस रूल पे कमांड नहीं होगा। आइए हम लोग देखते हैं इनका एक्सेप्शन। आइए एक्सेप्शन में क्या हो गया, solo, memento, piano, dynamo, canto, photo, zero. देखिए सभी के लास्ट में क्या है, ओ है, और ओ से पहले कोई ना कोई कॉन्सोनेंट है। इस नियम के हिसाब से इसमें क्या लगना चाहिए, ई एस, लेकिन सभी में एस लगने से ही क्या बनता है, ये प्लूरल में कन्वर्ट हो जाता है। इसलिए कभी मिस्टेक नहीं करना है कि लास्ट में ओ रहे और ओ से पहले कॉन्सोनेंट रहे तो ई एस जोड़ देना है। ये सभी में नहीं होता, ये एक्सेप्शन केस को छोड़कर।
तो क्या हो जाएगा? सोलो का सोलोज, मेमेंटो का मेमेंटोज, पियानो का पियानोज, डायनमो का डायनमोज, कैंटो का कैंटोज, फ़ोटो का फोटोज और ज़ीरो का जीरोज। अब आते हैं हम लोग रूल नंबर फोर्टीन में। फोर्टीन में if dual vowel are present at the ends of any singular nouns, अगर किसी सिंगुलर नाउन के अंत में क्या हो, डुअल वोवेल हो, singular noun, then only adding S, क्या जोड़ना है, केवल एस जोड़ देंगे, कहाँ, ends of singular noun change into plural form, तो वो नाउन किस में बदल जाएगा, प्लूरल में। अब देखिए किस एग्जाम्पल लिए हैं, सभी सिंगुलर नाउन के अंत में क्या है, डुअल वोवेल है, एकदम डुअल वोवेल है, यहाँ भी देखिए डुअल है। तो जब भी किसी सिंगुलर नाउन के अंत में डुअल वोवेल हो तो केवल एस जोड़ दीजिएगा तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लूरल में। जैसे ट्री का ट्रीज, बम्बू का बम्बूज, ओज, रोज। आज के लिए हम लोग बस इतना ही, फिर कल की वीडियो में हम लोग नेक्स्ट नंबर के रूल के बारे में चर्चा करेंगे। Bye, have a nice day.